प्रार्थी दिनेश कुमार साव ग्राम सरखो दिनांक 7 जुलाई 2020 को अपने काम से बिलासपुर गया था। दोपहर करीब साढ़े बारह बजे उसके पड़ोसी ने मोबाइल से सूचना दी कि उसके घर में एक अज्ञात व्यक्ति घुसा था, जिसे घर में घुसे देख शोर मचाने पर वह भाग निकला, जिसे ग्रामीणों की सहायता से पकड़ा गया। प्रार्थी जब अपने घर आया तो अपने घर के सामान को चेक किया,सभी सामान सुरक्षित मिले। प्रार्थी की रिपोर्ट पर चौकी नैला में धारा 454 भादवि का अपराध पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया गया। वरिष्ठ पदाधिकारियों के दिशा निर्देश एवं मार्गदर्शन में आरोपी से सघन पूछताछ किया गया, जो आरोपी ने स्वीकारा कि वह सूना मकान देखकर प्रार्थी के मकान में चोरी करने घुसा था, किंतु पड़ोसियों की सजगता से पकड़ा गया। आरोपी से पूछताछ करने पर बताया कि वह साल 2015 में अपने अन्य 10 साथियों के साथ बिलासपुर सक्ति डभरा के कुल 20 मामलों में चालान हो चुका है और 3 साल तक बिलासपुर सेंट्रल जेल में बंद था। सजा काटकर साल 2019 में जेल से रिहा हुआ था। आरोपी सुनील बरेठ उर्फ पिता नवल बरेठ उम्र 27 वर्ष साकिन वार्ड नंबर नया बाराद्वार थाना बाराद्वार जिला जांजगीर चांपा को धारा 454 भादवि के तहत गिरफ्तार कर माननीय न्यायालय को पेश कर दिया गया है, जहां से उसे न्यायिक रिमांड पर जिला जांजगीर भेजा जा रहा है। उक्त कार्यवाही में चौकी प्रभारी नैला उनी ललित चंद्रा एवं स्टाफ का सराहनीय योगदान रहा। DNX TV के लिए जांजगीर चांपा से अश्विनी सिंह की रिपोर्ट।